छिंदवाड़ा के देहात थाना अंतर्गत सोमा ढाना ग्राम में एक 60 वर्षीय अधेड़ शिक्षक की हैवानियत सामने आई है। इस शिक्षक को एक छह साल की मासूम बालिका के साथ अनैतिक कृत्य करते हुए गाँव वालों ने रंगे हाथों पकड़ा है।
बताया जाता है कि शाला में पदस्थ इस अधेड़ शिक्षक द्वारा मासूम बच्चों के साथ अनैतिक कृत्य किया जाता था, जिसका संदेह गाँव वालों को पहले से ही था। आज एक छह वर्षीय बालिका द्वारा अपनी माँ से इस शिक्षक के अनैतिक व्यवहार की शिकायत किए जाने से गाँव में हंगामा हो गया। दो वर्ष पूर्व भी ऐसी ही घटना में शिक्षक के पद की मर्यादा को ध्यान में रखते हुए ग्रामवासियों ने चेतावनी देकर छोड़ दिया था, लेकिन आज दोबारा वही हरकत होने पर ग्रामवासियों में रोष व्याप्त हो गया। बालिका के परिजनों की शिकायत पर आरोपी शिक्षक को हिरासत में ले लिया गया है। पुलिस द्वारा शिक्षक को हिरासत में लेकर बालिका और अन्य बच्चों से पूछताछ की जा रही है। मामले की गंभीरता को देखते हुए पुलिस के उच्च अधिकारी स्वयं इस मामले की जांच कर रहे हैं और सहमी हुई बालिका का डर दूर करने के लिए महिला पुलिस की सहायता भी ली जा रही है। बाइट।
और थाना देहात के सोमाढाना गाँव में एक शासकीय स्कूल में एक शिक्षक के द्वारा कुछ नाबालिग बच्चियों के साथ आ, कुछ अश्लील हरकतें करने की एक शिकायत आई है जिस पर अभी तस्दीक की जा रही है और प्रकरण में आ, सिविल ड्रेस में बच्चों से भी तस्दीक कर रहे हैं हम। प्रकरण प्रथम दृष्टया सही लग रहा है जिस पर प्राथमिकी दर्ज की जा रही है और विवेचना की जा रही है। परिजनों ने अभी तक जिस जिस प्रकार की जानकारी दी है उसके अनुसार प्रथम दृष्टया अपराध सही प्रतीत हो रहा है। फिर भी प्रकरण की विवेचना के दौरान ही कुछ नए तथ्य आएँगे जिस पर कुछ कह पाना संभव होगा। ऐसा कोई प्रकरण नहीं है जिसमें कोई एक सौ इक्यासी की शिकायत की गई हो। जहाँ तक बात नौ बजे से लेकर के अभी तक की है कि प्रथम दृष्टया गाँव से सूचना आई थी जिस पर तस्दीक की गई है। क्योंकि प्रकरण शासकीय शिक्षक के खिलाफ था, बिना तस्दीक करके प्रकरण को पंजीबद्ध किया जाना उचित नहीं था, क्योंकि शासकीय सेवा में रत व्यक्ति की एक बार पूछताछ, दोनों पक्षों को सुनना और ये सब तस्दीक के बाद प्राथमिकी दर्ज करना उचित होता है। इसलिए ये थोड़ा विलंब हुआ है, लेकिन ऐसा कोई ज़्यादा विलंब नहीं हुआ है। प्रकरण अधिकारियों के भी यहाँ तक कि मेरे संज्ञान में है, इसलिए प्रथम दृष्टया इस पर कायमी की जा रही है।
छिंदवाड़ा से INBCN NEWS के लिए शेखर राजपूत की रिपोर्ट।